हेलो दोस्तों, हेलो दोस्तों, मैं आपका गाइड, आपका दोस्त अनुराग पांडे और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। भूगोल के प्रश्नों की श्रृंखला चल रही थी, जो कि प्री एग्जाम्स जो भी हैं आपके, चाहे वो UPSC हो, UP PCS, Bihar PCS हो, ठीक है, उसमें चाहे RO/ARO हो, tgt/pgt भी होने वाला है, gic का एग्ज़ाम है, उन सभी एग्ज़ाम्स में ये प्रश्न जो है महत्वपूर्ण होंगे और इन प्रश्नों से उम्मीद की जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आने की संभावना है। ये प्रश्न की महत्ता इस बात में है कि ये प्रश्न आपको कहीं ना कहीं किसी न किसी पेपर में ज़रूर मिल जाएंगे, पहले से आए हुए होंगे, जो कि क्वेश्चन भी हो सकता है यहाँ पे, नहीं तो एक्सप्लेने-, एक्सप्लेनेशन जो दिया जा रहा है उसमें आपको आपके पेपर में आए हुए प्रश्न मिल जाएंगे। ठीक है, प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। 125 प्रश्नों की श्रृंखला कंप्लीट हो चुकी है अभी तक, आपने देखे होंगे वीडियो। उसके आगे आज हम देखेंगे 126 नंबर वीडियो है, जो कि पहला ही प्रश्न है कि भारत में 4 वीडियो अभी तक हुआ है। तो आज की वीडियो यहीं पे आगे से शुरू करते हैं। 126 नंबर प्रश्न से लगभग 30 प्रश्न कंप्लीट करेंगे आज भी, पिछले वाले में कुछ ज़्यादा हो गया था मेरे ख्याल से। ठीक है, तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, भारत में उत्तर पश्चिम मानसून के गठन के लिए, उत्तर पश्चिम मानसून याद रखना ठंडी के समय में जो होता है, जिसको राजस्थान में मावट भी कहते हैं, याद रखना है भी। यूपीपीसीएस का प्रश्न है ये, लास्ट ईयर ही मेरे ख्याल से आया हुआ है, UPSC में भी पूछा गया है प्रश्न। उत्तर पश्चिम मानसून के गठन के लिए उत्तरदायी कारकों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करके सही उत्तर बताना है। भैया कौन कौन से कारक उत्तरदायी हैं? तो सर्दियों में तिब्बत का पठार और साइबेरियाई, साइबेरियाई पठार के ऊपर उच्च दाब सेल का निर्माण होता है, तो बात सही है तो ठीक है, साइबेरियाई पठार और तिब्बत के पठार पे उच्च दाब सेल का निर्माण हो जाता है। दूसरा है कि दक्षिण हिंद महासागर में उच्च दाब का क्षेत्र, उच्च दाब क्षेत्र का पश्चिम की ओर स्थानांतरण और इसके बाद कमजोर होना, तो ये भी बात सही है। तीसरा है, भारत के दक्षिण में उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र का प्रवास हो जाता है। आपको पता है कि सूर्य जो है गर्मी के दिनों में उत्तरायण होता है, ठीक है, और सर्दी के दिनों में दक्षिणायन हो जाता है। और उत्तर पश्चिम मानसून जो आता है आपके यहाँ, वो आता है ठंडी के महीने में, जो कि हमारे यहाँ गेहूं की फसल, जो रबी की फसलें होती हैं, उनके लिए लाभदायी भी होता है।
ठीक है, ठंडी बढ़ा देता है लेकिन लाभदायी होता है फसलों के लिए। तो याद रखना उस समय आईटीसीजेड दक्षिण में ही चला जाता है, सही बात है। तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? जहाँ पे तीनों सही होंगे वो डी हो जाएगा। ठीक है, देख लेते हैं क्या है कि दक्षिण पश्चिम मानसून से अलग, दक्षिण पश्चिम से अलग उत्तर पश्चिम पूरी तरह से स्पष्ट और विभेदित विशेषताओं से युक्त नहीं होता है। फिर भी भारत में उत्तर पश्चिम मानसून के गठन के लिए उत्तरदायी कारकों में निम्नलिखित को शामिल किया जा सकता है, जैसे क्या सर्दियों में तिब्बत का पठार, साइबेरियाई पठार के ऊपर उच्च दाब सेल का निर्माण होता है। इसके आगे है कि दक्षिण हिंद महासागर में उच्च दाब क्षेत्र का पश्चिम की ओर स्थानांतरण, उसके बाद यह समाप्त हो जाता है, कमजोर हो जाता है। भारत के दक्षिण में आईटीसीजेड का प्रवास हो जाता है, मानसून गर्त कमजोर हो जाता है, याद रखना यह भी है एक कारक, मानसून गर्त कमजोर हो जाता है और धीरे धीरे दक्षिण की ओर विस्थापित होने लगता है, जिसके परिणामस्वरूप दाब प्रवणता कम हो जाती है। तो भाई एक कारक ये भी है। देश के बड़े हिस्सों में वायु की दिशा स्थानीय दबाव की स्थिति से प्रभावित होने लगती है, एक कारक ये भी है। ठीक है ना। तो हमें ध्यान से सुनना है, ध्यान से समझना भी है। मानसूनी गर्त कमजोर हो जाता है, इससे क्या होता है कि दक्षिण की ओर हवाएं विस्थापित होने लगती हैं और परिणामस्वरूप दाब प्रवणता कम हो जाती है। देश के बड़े हिस्सों में वायु की दिशा स्थानीय दबाव की स्थिति से प्रभावित हो जाती है। तो ये कुछ कारक हैं जो कि उत्तर पश्चिम मानसून के लिए उत्तरदायी होते हैं। अगला है निम्नलिखित कथनों पर विचार करके सही उत्तर बताना भैया। तो पहला है कि 9 से 13 किलोमीटर ऊंचाई पर मध्य और पश्चिमी एशिया से पूर्व की ओर बहने वाली पवनों को जूट कहा जाता है, क्या जेट कहा जाता है? तो क्या सही है? पश्चिमी विक्षोभ भारतीय महाद्वीप में पश्चिम और उत्तर पश्चिम से प्रवेश करते हैं, बात सही है ये तो, और भूमध्य रेखा पर उत्पन्न होते हैं। भूमध्य रेखा पर उत्पन्न होते हैं, ये गड़बड़ लग रहा है। ठीक है, अगला है अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र का उत्तर की ओर स्थापित होने से भारत में मानसून का आगमन का कारण बनता है। आईटीसीजेड उत्तर की ओर आ जाता है तो बात सही है, तभी मानसून आता है। तो तीसरा तो सही है, दूसरे में थोड़ा डाउट है, सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है ना, देख लेते हैं। जेट प्रवाह 9 से 13 किलोमीटर ऊंचाई पर होता है। समस्त मध्य पश्चिमी एशिया से पूर्व की ओर बहने वाला पछुआ पवनों के प्रभावाधीन होता है। ये पवनें तिब्बत के पठार के समानांतर हिमालय के उत्तर में एशिया महाद्वीप पर बहती हैं। जेट प्रवाह क्या करता है? तिब्बत पठार उच्च भूमि के कारण दो भागों में बढ़ती है और एक शाखा होती है तिब्बत के उत्तर में बहती है। पहला स्टेटमेंट सही हो गया।
तिब्बत के उत्तर में एक शाखा चली जाती है। जब तिब्बत के पठार से टकराती है तो एक ये बट जाती है दो भागों में, एक उत्तर में एक दक्षिण में। ठीक है, पहला स्टेटमेंट। दूसरा है कि पश्चिमी विक्षोभ भारतीय महाद्वीप में शीतकाल में, शीतकाल में याद रखना पश्चिम और उत्तर पश्चिम से प्रवेश करता है, लेकिन याद रखना वो वहां पे बोला भूमध्य रेखा से उत्पन्न होता है, लेकिन भूमध्य सागर से उत्पन्न होता है। भूमध्य सागर में उत्पन्न होते हैं और इनका प्रवेश पश्चिमी जेट प्रवाह द्वारा होता है। तो दूसरा गलत क्यों था? लेकिन अभी तो यही नहीं समझ में आया फिर तो। पश्चिमी विक्षोभ भारतीय महाद्वीप के महाद्वीप के पश्चिम और उत्तर पश्चिम से प्रवेश करते हैं, भूमध्य रेखा पर उत्पन्न होते हैं। ठीक है, तो अच्छा ये इसके लिए था गलत। पश्चिमी विक्षोभ भारतीय महाद्वीप में पश्चिम और उत्तर पश्चिम से प्रवेश करते हैं। ठीक है, पश्चिम उत्तर पश्चिम से प्रवेश करते हैं पश्चिमी विक्षोभ, ध्यान रखना भाई, ठीक है ना। चलिए, भूमध्य सागर में, भूमध्य रेखा पर नहीं, वहाँ भूमध्य रेखा पर उत्पन्न हो रहा हो, यहाँ भूमध्य से सागर में उत्पन्न होते हैं और भारत में इनका प्रवेश पश्चिमी जेट प्रवाह द्वारा होता है, इसलिए ये गलत हुआ था कि भूमध्य रेखा की बात हो रही थी वहाँ पर कि भूमध्य रेखा पर उत्पन्न होते हैं। ठीक है, आगे है कि ग्रीष्म काल में निम्न वायुदाब पेटी जिसे I T C Z, I T C Z बोलते हैं, उत्तर की ओर खिसक कर हिमालय के लगभग समानांतर 20 से 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर स्थित हो जाती है। याद रखना 20 से 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर। उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र निम्न वायुदाब का क्षेत्र होने के कारण विभिन्न दिशाओं से पवनों को अपनी ओर आकर्षित करता है। दक्षिणी गोलार्ध उष्णकटिबंधीय सामुद्रिक वायु संहति विषुवत वृत्त को पार करके दक्षिण पश्चिम मानसून का निर्माण करती है। ठीक है, तो तीसरा स्टेटमेंट सही था। आगे देखते हैं, भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों के संदर्भ में बताना सही कथन कौन सा है। देश की भौतिक स्थिति के कारण पश्चिमी घाट और दक्षिणी पवन विमुखी पठार ढाल के कारण अधिक वर्षा होती है। पहला सही है, तो देख लेना ध्यान से, पढ़ लो। दूसरा कर्क रेखा दक्षिण में स्थित प्रदेश उच्च दैनिक और वार्षिक तापांतर के साथ सम जलवायु पाई जाती है। ऐसा भी है क्या? ये भी गलत है, तो गलत दोनों है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर जब दोनों गलत हैं तो सही उत्तर डी होना चाहिए, है ना, है ना, सही है। दोनों ही कथन गलत हैं। कैसे गलत हैं? कि भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं? भारत के भौतिक स्वरूप के कारण उच्चावच तापमान, वायुदाब, पवनों की गति, दिशा, ढाल की मात्रा, मात्रा और वितरण को प्रभावित करता है। मानसून काल में पश्चिमी घाट, असम के पवन विमुखी ढाल, पवन अभिमुखी की बात हो रही, विमुखी की बात नहीं, ढाल अधिक वर्षा प्राप्त करते हैं। जब इसी समय पश्चिमी घाट के साथ लगा दक्षिणी पठार जो है पवन विमुख की स्थिति में होता। हम क्लास में जब पढ़ाए हैं तो हमने वहाँ भी बताया था कि पश्चिमी घाट का पश्चिमी जो क्षेत्र है वो पवन अभि मतलब वर्षा वाला क्षेत्र होता है, लेकिन जो पश्चिमी घाट का पूर्वी ढाल है वो वृष्टि छाया क्षेत्र में आ जाता है।
और इसके साथ साथ दक्षिणी भाग भी, ठीक है। देश के मध्य भाग से गुजरने वाली का कर्क रेखा है, कारक लिखा है, कर्क रेखा है। कर्क रेखा के उत्तरी भाग शीतोष्ण कटिबंध में और दक्षिण भाग उष्णकटिबंध में पड़ता है। उष्णकटिबंध भूमध्य रेखा के निकट होने के कारण पूरे वर्ष उच्च तापमान और कम दैनिक वार्षिक तापांतर का अनुभव होता है। वहां पे उच्च बात हो रही थी, ठीक है, इसलिए वो गलत हुआ। हिमालय, उल्लेखनीय है कि हिमालय पर्वत मानसून पवनों को रोककर उपमहाद्वीप में वर्षा का कारण बनता। उपमहाद्वीप भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, ठीक है। जल और स्थल के तापमान के अंतर के कारण भारतीय महाद्वीप में विभिन्न वायुदाब के क्षेत्र विकसित हो जाते हैं। जल और स्थल के तापमान के अंतर के कारण इस तरह वायुदाब की भिन्नता के कारण मानसून पवन के उत्क्रमण का कारण बनती है। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। एल नीनो के संदर्भ में बताना सही कथन। यह पेरू तट के निकट भूमध्य रेखीय उष्ण समुद्री धारा का विस्तार है, तो सही है क्या? सही है। इसके परिणामस्वरूप प्लवक की मात्रा में वृद्धि होती है, जिससे समुद्र में मछलियों की संख्या बढ़ जाती है। ये वाला थोड़ा सा हमें डाउट लग रहा है, दूसरा वाला, तो इसका पहला वाला सही है, ठीक है। क्या है? एल नीनो एक जटिल मौसम तंत्र है। एल नीनो एक जटिल मौसम तंत्र है, याद रखना, जो हर पाँच से दस साल में प्रकट होता है। पाँच से दस साल में प्रकट होता है। इसमें महासागरीय और वायुमंडलीय परिघटनाएं शामिल होती हैं। एल नीनो में दोनों ही परिघटनाएं होती हैं। यह पेरू के तट के निकट भूमध्य रेखीय उष्ण समुद्री धारा का विस्तार मात्र है, बस भूमध्य रेखीय उष्ण समुद्री धारा का विस्तार मात्र है, जो अस्थायी रूप से ठंडी पेरुवियन या हम्बोल्ट धारा पर प्रतिस्थापित हो जाता है। यह धारा तट के जल का तापमान 10 डिग्री तक बढ़ा देती। पहला स्टेटमेंट सही हो गया इसीलिए। दूसरा क्या है कि एल नीनो के परिणामस्वरूप क्या होता है, प्लवक की मात्रा में वृद्धि नहीं, कमी होती भाई, जिससे समुद्र में मछलियों की संख्या कम हो जाती है। भाई प्लवक की मात्रा कम हो रही है तो मछली की संख्या भी कम होगी। इसके अलावा समुद्री जल के वाष्पन में अनियमितता आ जाती है और भूमध्य रेखीय वायुमंडलीय परिसंचरण में विकृति आ जाती है। हम्म, और यही कारण है कि जब एल नीनो प्रभावी होता है उस साल भारत में मानसून कैसा हो जाता है, कमजोर पड़ जाता है, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट इसलिए गलत हो गए। कौन से बल पवनों की दिशा और वेग को प्रभावित करते हैं? सही उत्तर बताना है। द प्रवणता बल है, सही बात है, घर्षण भी है, कोरियोलिस भी है, तीनों सही हैं, ठीक है। इसके सही उत्तर तीनों हो जाएंगे, ठीक है, इसका वही व्याख्या भी है। अगला प्रश्न है, सामाजिक वानिकी के अंतर्गत शामिल है। शहरी वानिकी भी है क्या? ग्रामीण वानिकी, खिचड़ी का वृक्ष जो होता है ना, सामाजिक वानिकी के लिए सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है, ठीक है। उसमें तापमान सहन करने की क्षमता होती है खिचड़ी के पेड़ में, याद रखना। चलिए, इसका शहरी ग्रामीण तीनों ही हो सकते हैं, हाँ सही है तीनों। इसके देख लेते हैं। सामाजिक वानिकी का अर्थ क्या है? पर्यावरणीय सामाजिक ग्रामीण विकास में मदद के उद्देश्य से वनों का प्रबंधन और सुरक्षा ऊसर भूमि पर वनारोपण करना है। याद रखना सामाजिक वानिकी का उद्देश्य क्या है, ठीक है। राष्ट्रीय कृषि आयोग उन्नीस सौ छिहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी ने, राष्ट्रीय कृषि आयोग उन्नीस सौ छिहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी के बीच में जो बनाया गया था, उसमें सामाजिक वानिकी को तीन वर्गों में बांटा गया। सामाजिक वानिकी को तीन वर्गों में बांटा गया राष्ट्रीय कृषि आयोग छिहत्तर से उन्यासी वाले में, शहरी वानिकी, ग्रामीण वानिकी, फार्म वानिकी। शहरी वानिकी क्या होती है, अब ये भी देख लेते हैं हम इन तीनों के बारे में। शहरी वानिकी है शहरों और उनके आसपास के सार्वजनिक निजी भूमि पर हरित पट्टी, पार्क, औद्योगिक व्यापारिक स्थल, वृक्ष लगाना और उनका प्रबंधन करना, यह है शहरी वानिकी। ग्रामीण क्या है? कृषि वानिकी, समुदाय कृषि वानिकी को ग्रामीण वानिकी में शामिल किया जाता है। तो ग्रामीण वानिकी में किनको शामिल किया जाता है, तो यह भी याद रखना है। अगला है फार्म वानिकी। क्या है फार्म मतलब कृषि वानिकी। क्या है? कृषि योग्य बंजर भूमि पर पेड़ फसल एक साथ लगाना जाए। इसका तात्पर्य है कि वानिकी और खेती एक साथ करना, जिससे खाद्यान्न, चारा, ईंधन, इमारती लकड़ी, फलों का उत्पादन एक साथ किया जा सके। भाई समुदाय वानिकी में याद रखना, देख लो, समुदाय वानिकी में सार्वजनिक भूमि जैसे क्या, चरागाह, मंदिर भूमि, सड़कों किनारे, नहर किनारे, रेल पट्टी के साथ पटरी, विद्यालयों में पेड़ लगाना। उल्लेखनीय है कि समुदाय वानिकी का उद्देश्य पूरे समुदाय को लाभ पहुंचाना है और भूमिहीन लोगों की वानिकीकरण से, भूमिहीन लोगों को वानिकीकरण से जोड़ना और इससे वे लाभ पहुंचाना जो भूस्वामियों को प्राप्त होते हैं। फार्म वानिकी क्या है भाई? इसके अंतर्गत किसान अपने खेतों में व्यापारिक महत्व वाले दूस, या दूसरे पेड़ लगाते हैं। इसके तहत कई तरह की भूमि जैसे खेतों की मेड़े, चारागाह, घास स्थल, पशुओं के बाड़ों में भी पेड़ लगाए जाते हैं। चलो आगे देख लेते हैं। सोलास वन है, सत्य बताना इसमें। देखिए सोलास जो है ना, भेड़ पृष्ठिका भी बोलते हैं इसको, सोलास वन को। तो ये अन्नामलाई, नीलगिरी, पालनी पहाड़ियों पर पाए जाने वाले उष्णकटिबंधीय सदाहरित वन होते हैं। सदाहरित होते हैं क्या? उष्णकटिबंधीय तो होते हैं, सदाहरित होते हैं क्या? हमें इतने लगता है सदाहरित होते होंगे। अगला स्टेटमेंट देखते हैं। सोलास वनों में मग्नलिया, लैरल, सिनकोना, बैटल के वृक्ष पाए जाते हैं। ये वन सतपुड़ा, मैकाल श्रेणियों में भी पाए जाते हैं। तो हमारे हिसाब से पहला स्टेटमेंट गलत होना चाहिए, ठीक है। आगे देख लेते हैं क्या है इसका सही कौन सा है, सी इसका सही उत्तर, पहला गलत है, ठीक है, पहला इसका गलत है। उष्णकटिबंधीय सदाहरित नहीं होते हैं वो भाई।
इसीलिए हम बता रहे हैं, ठीक है। सोलास वन नीलगिरी, अन्नामलाई, पालनी पहाड़ियों पर पाए जाते हैं, लेकिन शीतोष्ण कटिबंधीय होते हैं। पहला, दूसरा सही है क्योंकि मैग्नोलिया, लैरल, सिनकोना, बैटल वृक्ष सोलास वनों में पाए जाते हैं। ये वृक्ष आर्थिक रूप से काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, याद रखना सोलास वन आर्थिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। अगला स्टेटमेंट था कि भाई सोलास वन सतपुड़ा और मैकाल श्रेणियों में भी पाए जाते हैं, तो ये भी स्टेटमेंट सही हो गया। अगला प्रश्न है, ओक और चेस्टनट, सही बताना है। ओक और चेस्टनट पहाड़ी इलाकों में पाए जाने वाले सदाबहार वन के वृक्ष हैं। ओक और चेस्टनट, सही बात है क्या? चिनारा और वालन, वालन हस्तशिल्प में प्रयुक्त होने वाली लकड़ियों के उदाहरण है। तो क्या दोनों सही है कि गलत है? हमें तो गलत लग रहे हैं, लेकिन सही है दोनों। चलिए सही है तो कैसे सही है ये भी देख लेते हैं। ओक चेस्टनट पहाड़ी इलाकों में पाए जाते हैं, सदाबहार वन होते हैं। ये वृक्ष उत्तर पूर्वी उत्तर पूर्वी भारत के उच्चतर पहाड़ी श्रृंखलाओं, पश्चिम बंगाल, उत्तरांचल के पहाड़ी इलाकों में चौड़े पत्तों वाले इन वृक्षों की उपस्थिति देखी जा सकती है। दूसरा सही था कि पश्चिमी हिमालय में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाले चिनार और वालन की जो लकड़ियाँ होती हैं वो कश्मीर में बड़े पैमाने पर हस्तशिल्प के लिए इस्तेमाल होती हैं। उल्लेखनीय है कि हिमालय के पश्चिमी भाग में 1500 से 1750 मीटर की ऊंचाई पर व्यापारिक महत्व वाले चीड़ के वन पाए जाते हैं और निर्माण कार्य में प्रयुक्त होने वाली मजबूत लकड़ी देवदार भी इसी क्षेत्र में मिलती है। ठीक है, तो इस तरीके से थोड़ा प्रश्न को ध्यान में रखना है, समझ रहे हैं ना। अगला प्रश्न देखते हैं। हिमालय में तीन से चार हजार मीटर की ऊंचाई पर पाए जाने वाले पर्वतीय वनों के संदर्भ में बताना भैया सही उत्तर। तो हिमालय के दक्षिणी भागों पर उत्तरी भाग की तुलना में अधिक वनस्पति, तो बात सही है। अगर हिमालय का उत्तरी भाग देखते हैं तिब्बत की तरफ है, दक्षिण भाग देखेंगे भारत की तरफ होगा। ठीक है, इन क्षेत्रों में ऋतु प्रवास करने वाले समुदायों को देखा जा सकता है, ये भी बात सही है। इन क्षेत्रों में टुंड्रा वनस्पति की उपस्थिति भी देखी जा सकती है, तो ये भी सही है। तो इसके तीनों स्टेटमेंट सही हैं, तो इसका सही उत्तर डी हो जाएगा। ठीक है, कैसे हैं देख लेते हैं। चूंकि हिमालय का उत्तरी ढाल शुष्क है, याद रखना, उत्तरी ढाल दक्षिणी अपेक्षाकृत अधिक वर्षा प्राप्त करता है। हिमालय के दक्षिणी भागों पर उत्तरी भागों की तुलना में अधिक वृक्ष वनस्पति पाई जाती है। दूसरा सही था कि हिमालय पर्वतीय क्षेत्र तीन से चार हजार मीटर की ऊंचाई पर सिल्वर फर, जुनिपर, बर्च आदि के वृक्ष बीच उगने वाले शीतोष्ण कटिबंधीय घासों का को पश्चारण के लिए उपयोग वहां के ऋतु प्रवास करने वाले जनजातियों जैसे गुज्जर, बकरवाल, गद्दी और भुटिया द्वारा किया जाता है, इसलिए दूसरा सही था। तीसरा इसलिए सही था कि हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में अधिक ऊंचाई वाले भागों में टुंड्रा वनस्पतियां जैसे मॉस और लाइकेन पाए जाते हैं, इसलिए तीसरा भी सही है। ठीक है, वेलांचली अनूप वन के संदर्भ में बताना है।
इसके बारे में हमने हमारे ख्याल से दूसरे वाली वीडियो में चर्चा की थी, देख लेते फिर से, प्रश्न कुछ और था लेकिन, ठीक है। वेलांचरी और अनूपवन के संदर्भ में सही कथन बताना है। भारत में इन भूमियों पर चावल की खेती होती, गलत है ये। चिल्का केवलादेव राष्ट्रीय पार्क रामसर अधिवेशन के अंतर्गत संरक्षित आर्द्रभूमि, चिल्का और केवलादेव तो बात सही है, रामसर में है। कश्मीर और लद्दाख की पर्वतीय झीलें भारत में आर्द्रभूमि का हिस्सा नहीं है ये, लेकिन इस समय है कश्मीर और लद्दाख की पर्वतीय झीलें, ठीक है, तो याद रखना भाई। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? सही उत्तर हो जाएगा ए। ए नहीं होगा, सही उत्तर ए ही होगा, क्योंकि कश्मीर और लद्दाख अभी आपको पता है ना रामसर में शा-, शामिल हुआ है। लद्दाख की दो झीलें कश्मीर की भी हैं, ठीक है, तो इसका सही उत्तर ए हो जाएगा, पहला और दूसरा सही है। कैसे सही है? भारत में कई प्रकार के अर्ध अनूप आवास पाए जाते हैं, इसमें इसके लगभग सत्तर प्रतिशत भाग पर चावल की खेती होती है, वो हम पहला वाला गलत कर रहे थे वहाँ पर, ठीक है, सत्तर प्रतिशत भाग पर चावल की खेती होती है, याद रखना। चिल्का केवलादेव रामसर अधिवेशन के अंतर्गत संरक्षित आर्द्रभूमि है, ये जल कुक्कुट के आवास के लिए भी जाने जाते हैं। एक चीज़ और याद रखना, रामसर साइट पर भारत ने साइन किया है दो उन्नीस सौ बयासी में। उन्नीस सौ बयासी में भारत के पहले रामसर स्थल हैं दोनों, चिल्का और केवलादेव राष्ट्रीय पार्क, जो कि राजस्थान के भरतपुर में स्थित है, और चिल्का झील आपको पता है उड़ीसा में है। तीसरा सत्य था क्यों कि भारत में आर्द्रभूमि को आठ वर्गों में रखा गया, इनमें कश्मीर और लद्दाख की पर्वतीय झीलें भी शामिल हैं। उल्लेखनीय है कि वर्तमान में सत्ताईस नहीं भाई, गलती हो गई, बयालीस है। सुंदरवन को मिलाया गया, कब मिलाया गया? फरवरी दो हज़ार अठारह या उन्नीस में। अंतर्राष्ट्रीय महत्व के जलीय क्षेत्रों के रूप में नामित किया गया, जिसमें छः लाख नवासी हज़ार इकतीस, तीन हज़ार एक सौ इकतीस, ठीक है, हेक्टेयर का क्षेत्र शामिल है। तो याद रखना एक चीज़ और, भारत का क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा रामसर स्थल कौन सा है? तो हम आपको बता दें भैया, सुंदरवन है। अगर हम राज्यों के हिसाब से देखें कि भारत में किस राज्य में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल के हिसाब से रामसर स्थल हैं, तो वह गुजरात में है। गुजरात में कई सारे हैं, ठीक है, याद रखना। भारत के प्रसिद्ध चिल्का झील के बारे में बताना। चिल्का झील रामसर अधिवेशन के संरक्षित है, पहली आदमी बात सही है, अभी बताया हमने। वर्तमान चिल्का को मॉन्ट्रक्स रिकॉर्ड में शामिल किया नहीं, अब नहीं है, पहले थी मॉन्ट्रक्स में लेकिन अब नहीं है। चिल्का रामसर अधिवेशन के तहत भारत में सबसे बड़ी आर्द्रभूमि स्थल है, ये वाला गलत है।
ठीक है, तो पहला सही है और सही बताना था तो पहला ही सही है, बस पहला सही है। चिल्का झील सबसे पहले शामिल हुई एक अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यासी को। दूसरा सत्य है, वर्तमान चिल्का झील को मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड की सूची से हटा दिया। इस सूची भारत में के दो स्थल केवलादेव और लोकटक झील दो हैं भाई मॉन्ट्रिक्स में शामिल, याद रखना मॉन्ट्रिक्स में दो शामिल है। मॉन्ट्रिक्स क्या है कि जहां पर मानव हस्तक्षेप के द्वारा उन अर्धभूमियों का अब विनाश होने लग गया हो, ठीक है, उन्हीं को मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में शामिल कर लिया जाता है। तीसरा सत्य था, भारत में रामसर सूची के तहत आने वाले स्थलों में वेम्बनाड कोल अर्धभूमि सबसे बड़ी है, ठीक है, एक लाख इक्यावन हज़ार दो सौ पचास, जबकि चिल्का झील का क्षेत्रफल एक लाख सोलह हज़ार पाँच सौ हेक्टेयर है। याद रखना यहाँ पे कि वेम्बनाड को हमने नाम दिया है, लेकिन इस समय सुंदरबन है सबसे बड़ा, ध्यान रखना इस बात का। चलिए, जीवमंडल नीचे के संदर्भ में बताना है निम्नलिखित कौन सा कथन सही है। तो यह एक विशेष प्रकार के भौमिक तटीय पारिस्थितिक तंत्र होते हैं, बात सही है। यूनेस्को के मानव जीवमंडल कार्यक्रम के अंतर्गत मान्यता प्राप्त होती है, ये भी बात सही है। तो दोनों सही है, इसका सही उत्तर सी हो जाएगा। ठीक है भाई, क्या है जीवमंडल के जीवमंडल नीचे एक ऐसा आरक्षित क्षेत्र जो विशेष प्रकार के भौमिक और पारिस्थितिकी तंत्र से युक्त होते हैं। दूसरा सही है, जीवमंडल नीचे को यूनेस्को के मानव मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व के मान्यता प्राप्त हुई है, ये भी दोनों इसलिए सही है। उल्लेखनीय है, मानव और जीवमंडल योजना के तहत भारत सरकार ने वनस्पति जात और प्राणी जात के संरक्षण के कई महत्वपूर्ण कार्यक्रम चलाए। प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया, प्रोजेक्ट एलिफेंट चलाया गया जैसी योजनाएं चलाई गई एम ए बी के द्वारा, मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के द्वारा। ठीक है, तो याद रखना भाई। जीवमंडल नीचे भारत में वर्तमान में चौदह जीवमंडल नीचे हैं क्या? भारत में कुल चार जीवमंडल नीचे को यूनेस्को द्वारा जीवमंडल नीचे विश्व नेटवर्क पर मान्यता प्राप्त है, चार नहीं अधिक है। ठीक है, नीलगिरी भारत में स्थापित पहला जीवमंडल नीचे, ये बात सही है। तो पहला तीसरा तो सही है, बाकी दूसरा पहला नहीं समझ में आ रहा, बी इसका सही उत्तर है। ठीक है, पहला गलत क्यों था अब देखते हैं। वर्तमान में भारत में अट्ठारह जीवमंडल नीचे हैं। ठीक है, नीलगिरी, नंदा देवी, नोकरेक, याद रखना सबका नाम है, नीलगिरी, नंदा देवी, नोकरेक, मानस, सुंदरबन, मन्नार खाड़ी, ग्रेट निकोबार, सिमलीपाल, डिब्रू सैखोवा, दिहांग दिबांग। डिब्रू सैखोवा आपका कहाँ है आपको बताना है फिर। दिहांग दिबांग, कंचनजंगा, पंचमढ़ी, अगस्तमलाई, अचनकमार, अमरकंटक मध्य प्रदेश में है। कच्छ शीत मरुस्थल, शेषाचलम हिल्स और पन्ना। कच्छ शीत मरुस्थल कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में, ध्यान रखना। ठीक है, ये हैं आपके अट्ठारह जीवमंडल नीचे। दूसरा गलत क्यों था कि वर्तमान में भारत के कुल दस जीवमंडल नीचे को यूनेस्को ने क्या किया है कि विश्व नेटवर्क की पर मान्यता प्राप्त प्रदान की है।
ये स्थल कौन कौन से हैं जिनको विश्व नेटवर्क में पर मान्यता प्राप्त हुई है? वो है नीलगिरी, सुंदरबन, मन्नार की खाड़ी, नंदा देवी। भाई ध्यान रखना, नीलगिरी, सुंदरबन, मन्नार की खाड़ी, नंदा देवी चार में, नौ नौ, नौ में, पंचमढ़ी नौ में, सिमलीपाल नौ में, अचनकमार अमरकंटक बारह में, ग्रेट निकोबार दो हज़ार तेरह अगस्त मई दो हज़ार सोलह में। ओके, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, याद रखना इस बात का। तीसरा सही था, क्यों? क्योंकि नीलगिरी सबसे पहले इस, इस क्षेत्र में शामिल हुई थी जीवमंडल निचय के रूप में उन्नीस सौ छियासी में। अगला देखते हैं, यह जीवमंडल निचय भारत के पश्चिमी घाट में है भैया। ये किसी के बारे में पूछा बता रहा है, किसी की व्याख्या कर रहा है, उसके बारे में हमको बताना भी है। तो यह जीवमंडल निचय भारत के पश्चिमी घाट में है। नीचे में वायनाड वन्य जीव सुरक्षित क्षेत्र, नागरहोल, बांदीपुर, मधुमलाई, नीलंबूर का सारा वन से ढका ढाल, ऊपरी नीलगिरी पठार, साइलेंट वैली और सिद्धुवानी पहाड़ियां शामिल हैं। तो ये किसके बारे में बताया जा रहा है? तो याद रखना ये नीलगिरी के बारे में बताया जा रहा है। ये UPSC का प्रश्न भी है, दो हज़ार उन्नीस में आया हुआ था। उसमें इस तरीके से प्रश्न नहीं था भाई, उसमें यह था कि नीलगिरी के अंतर्गत किन किन क्षेत्रों को शामिल किया गया है। तो ये नीलगिरी के बारे में है, ठीक है, इस तरीके से प्रश्न आया हुआ था वहाँ पे। तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक में फैला हुआ है, याद रखना। अब चलिए, सुमेलित कौन सा सुमेलित है? देखिए कंजली गुजरात में है क्या? गलत है। सस्तम कोट्टा, सस्थम कोट्टा तमिलनाडु में है क्या? लेकिन भितरकनिका उड़ीसा में है। तमिलनाडु दूसरा तीसरा सही है मेरे ख्याल से, हाँ नहीं तीसरा ही सही है, दूसरा पहला दोनों गलत है। कंजली आपका पंजाब पंजाब में है, हाँ कंजली आपका पंजाब में है भाई, और सस्थम कोट्टा झील केरल में है। भितरकनिका गरान आपको पता है, ये तो उड़ीसा में ही है। अगला प्रश्न देखते हैं फिर। अगला है, निम्नलिखित प्राकृतिक आपदाओं पर विचार करना, बताना भौमिक प्राकृतिक आपदा के अंतर्गत किसको शामिल किया जाता है। ठीक है, अब इसके बारे में देख लें कि भौमिक प्राकृतिक आपदा भूकंप है क्या? हाँ है। अवतलन है, हिमघाव तो पता नहीं, लेकिन भूकंप और अवतलन है। बाकी देख लेते हैं क्या है। इसका सही उत्तर बी है, एक दो और चार सही है, भूकंप, अवतलन और हिमघाव। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। प्राकृतिक आपदाओं को सामान्यतः चार वर्गों में बांटते हैं, याद रखना। उदाहरण के लिए एक वायुमंडलीय होता है, वायुमंडलीय भौमिक, एक जलीय, एक वायुमंडलीय, एक भौमिक, एक जलीय और एक जैविक। निम्नलिखित सारणी से इसके वर्गीकरण को आसानी से समझा जा सकता है। ठीक है, वो सारणी हमने दिया नहीं मेरे ख्याल से, भूल गए भाई। ठीक है, भारत में भूकंप के संदर्भ में बताना कौन सा कथन सही है। भारत को छह भूकंपीय क्षेत्रों में बांटा गया, बात सही है। पृथ्वी की ऊपरी सतह में विवर्तनिक गतिविधियों से निकली ऊर्जा से भूकंप उत्पन्न होते हैं, ये भी बात सही है। दोनों सही हैं। छह क्षेत्रों में बांटा भी गया है, नहीं बांटा गया छह में क्या?
सिर्फ दूसरा सही, पहला गलत है। कैसे गलत है? पाँच, अच्छा पाँच हैं, छः नहीं है, पाँच भागों में। कौन कौन से? अति अधिक क्षति जोखिम क्षेत्र, अधिक जोख क्षति जोखिम क्षेत्र, मध्यम जोखिम क्षेत्र, निम्न क्षति जोखिम क्षेत्र, अति निम्न क्षति जोखिम क्षेत्र। इसलिए पहला गलत हो गया। पाँच है, ध्यान रखना। सत्य है कि भूकंप पृथ्वी की ऊपरी सतह में विवर्तित गतिविधियों से निकली ऊर्जा से पैदा होता है। उल्लेखनीय है कि विवर्तनिक गतिविधियों से उत्पन्न भूकंप ज्वालामुखी विस्फोट, चट्टान गिरने, भूस्खलन होने, जमीन के अवतलन धंसने से, बांध जलाशय के बैठने इत्यादि से भूकंप आता है। ठीक है, तो याद रखना इसके क्या कारक भी हैं ये सब। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत में भूकंपीय क्षेत्रों के संदर्भ में बताना कौन सा कथन सही है। उत्तर पूर्वी प्रांत बिहार में भारत नेपाल सीमा क्षेत्र अति अधिक जोखिम क्षेत्र वाले स्थल हैं, बात सही है ना। उत्तराखंड, पश्चिमी हिमालय पर हिमाचल प्रदेश, कश्मीर घाटी, कच्छ मध्यम क्षति जोखिम वाले क्षेत्र हैं, ये भी सही है मेरे ख्याल से। ठीक है, दक्कन पठार भारत में भूकंप से सुरक्षित माने जाने वाले स्थलों में शामिल है। आपको हमने जब क्लास में पढ़ाया था, हमने बताया था कि सबसे स्थिर भाग माना जाता है दक्षिण का भाग हमारा, जो दक्कन का पठार वाला क्षेत्र है। तो ये तो बिल्कुल सही है, इसमें कोई गलत है ही नहीं। ठीक है, तो तीसरा बिल्कुल सही है, इसका सही उत्तर सी होगा। दूसरा गलत था, क्या गलत था कि मध्यम क्षति, मध्यम क्षति नहीं अधिक क्षति वाला है ये। ठीक है, आओ देख लेते हैं क्यों गलत था। पहला सही था भाई, क्योंकि भारत में कुछ क्षेत्रों में प्रचंड भूकंप अनुभव किए जाते हैं। इसमें उत्तर पूर्वी प्रांत, north east seven sisters, Bihar में भारत नेपाल सीमा के से लगे अतिरिक्त उत्तराखंड भी है, पश्चिमी हिमाचल प्रदेश है, कश्मीर घाटी भी है, कच्छ का क्षेत्र भी अति अधिक जोखिम क्षेत्र में शामिल है। तो याद रखना, अति अधिक जोखिम क्षेत्र में किसको किसको शामिल किया गया है। उल्लेखनीय है, उत्तराखंड, पश्चिमी हिमाचल प्रदेश, कश्मीर घाटी, कच्छ का क्षेत्र अति अधिक जोखिम क्षेत्र वाले स्थलों के अंतर्गत शामिल है, अति अधिक उसमें आता है। तो दूसरा स्टेटमेंट इसलिए गलत था। तीसरा सही था कि भारत में भूकंप से सुरक्षित माने जाने वाले स्थलों में दक्कन के पठार का स्थिर भूभाग भी शामिल होता है। सुनामी के संबंध में देखते हैं क्या है भाई, सही उत्तर बताना। महासागर में जल तरंग की गति जल की अधिक गहराई पर निर्भर करती, बात सही है ये। महासागर में जो जो जल तरंग की गति होती है जल की गहराई पर निर्भर करती है। सुनामी के समय जल तरंगों की गति गहरे समुद्र में अत्यधिक हो जाती है, इसीलिए सुनामी आती है। तो दोनों ही स्टेटमेंट इसके सही हैं भैया, याद रखना। क्या है, महासागर में जल तरंग की गति जल की गहराई पर निर्भर होती है। इस तरह जल की गति उथले समुद्र में ज़्यादा होती, गहरे में कम होती है। इसी कारण महासागरों के अंदरूनी अंदरूनी भाग जो होते हैं इससे कम प्रभावित होते हैं। उल्लेखनीय है कि तटीय क्षेत्रों में तरंगें ज़्यादा नुकसानकारी होती हैं, जान माल को व्यापक क्षति पहुंचाती हैं। साथ ही गहरे समुद्र में सुनामी की लहरों की लंबाई अधिक होती है और ऊंचाई उनकी कम होती है। लंबाई अधिक होगी, ऊंचाई कम होगी तो उठेंगी नहीं वो, इसलिए समुद्र के इस भाग में सुनामी जलपोत को एक या दो मीटर तक ही उठा सकती है। बात समझ गए ना।
अगला देखते हैं सूखा के संदर्भ में क्या भाई सही कथन बताना। मिट्टी में आर्द्रता की कमी के कारण जब फसलें मुरझा जाती हैं तो इसे कृषि सूखा कहते, बात सही है। लंबे समय तक अपर्याप्त वर्षा के सामयिक और स्थानिक वितरण के असंतुलन की स्थिति को जल विज्ञान संबंधी सूखा कहा जाता है, यह भी मेरे ख्याल से सही है, नहीं तो दोनों ही गलत होंगे फिर, अगर सही नहीं दोनों गलत हो जाएंगे फिर। पहला सही है, पहला सही था कृषि सूखा, दूसरा जल विज्ञान संबंधी सूखा नहीं माना जाएगा वो, ठीक है, क्यों नहीं होगा अब ये देख लेते हैं। सूखा एक जटिल परिघटना होती है जिसमें कई प्रकार के मौसम विज्ञान संबंधी अन्य तत्व जैसे वृष्टि, वाष्पीकरण, वाष्पोत्सर्जन, भौमजल, मृदा में कमी, जल भंडारण भरण, कृषि पद्धतियां, विशेषता उगाई जाने वाली फसलें, सामाजिक आर्थिक गतिविधियां पारिस्थितिकी शामिल हैं। सूखे को कई रूपों में वर्गीकृत करते हैं जैसे मौसम विज्ञान संबंधी कृषि सूखा, जल विज्ञान संबंधी सूखा, पारिस्थितिक सूखा। पहला सही था क्योंकि मिट्टी में आर्द्रता की कमी हो जाती है, फसलें मुरझा जाती है तो उसको कृषि सूखा बोलते हैं। दूसरा गलत था, लंबे समय तक अपर्याप्त वर्षा के कारण सामयिक और स्थानिक वितरण का संतुलन से मौसम विज्ञान संबंधी सूखा होता है। लंबे समय तक अपर्याप्त वर्षा के कारण सामयिक और स्थानिक वितरण के असंतुलन की स्थिति को हम क्या बोलते हैं, मौसम विज्ञान संबंधी सूखा। उल्लेखनीय है कि जल विज्ञान संबंधी सूखा कैसा है, तब होता है जब विभिन्न जल संग्रहण, जलाशय, जलभूत और झीलों का स्तर वृष्टि के द्वारा की जाने वाली जलापूर्ति के बाद भी नीचे आ जाता है। प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र में जल की कमी के कारण उत्पादकता कम हो जाती है, फलतः पारिस्थितिक तंत्र में तनाव हो जाता है और यह क्षतिग्रस्त हो जाता है। यह स्थिति होती है पारिस्थितिक सूखा। तो भैया याद रखना इस बात को, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अगला प्रश्न है, मिश्रित कृषि के संदर्भ में असत्य गलत बताना हमको। देखिए यहाँ दिख रहा है तो मिश्रित कृषि को ट्रक कृषि के नाम से भी जाना जाता है, ये सब गलत ही है पूरी तरह से। सही है, चारे की फसल मिश्रित कृषि के मुख्य घटक है। मिश्रित कृषि में फसल उत्पादन के साथ पशुपालन शामिल करते, बात सही है। मिश्रित कृषि विश्व के अत्यधिक विकसित भागों में की जाती है, ये भी बात सही है। गलत तो ये है, तो इसका सही उत्तर डी हो जाएगा, ठीक है। अब देख लेते हैं क्या है। उद्यान कृषि के अंतर्गत जिन प्रदेशों में कृषक केवल सब्जियां पैदा करते हैं वहां इसे ट्रक कृषि कहते हैं भाई। मिश्रित कृषि के लिए उत्तरी पश्चिमी यूरोप है, उत्तरी अमेरिका का पूर्वी भाग है, दक्षिणी महाद्वीपों के समशीतोष्ण अक्षांश वाले भाग हैं। साथ में आज क्षेत्रों की जाए इन क्षेत्रों को संसार में अत्यधिक विकसित भाग के रूप में जाना जाता है। चारे की फसल मिश्रित कृषि का मुख्य घटक है। इसके अतिरिक्त इसमें फसल उत्पादन और पशुपालन को भी शामिल करते हैं, ठीक है। चलिए भूमध्य सागरीय कृषि देख लें भैया। देखिए भूमध्य सागरीय कृषि पर भी लास्ट ईयर पीसीएस में प्रश्न पूछा गया था। अंगूर की कृषि महत्वपूर्ण विशेषता, बात सही है।
भूमध्य सागरीय कृषि को कोल्हा खोज के नाम से जाना जाता है, ये गलत है, कोल्हा खोज नहीं कहते उसको, ये रसिया वसिया में कुछ है कोल्हा खोज। अंजीर और जैतून की खेती भूमध्य सागरीय कृषि के अंतर्गत नहीं की जाती है, तो ये भी सही गलत ही है ना, अंजीर और जैतून की खेती, तो इसका सही क्या होगा? ए एक ही सही है बस, पहला सही है। कैसे सही है कि भूमध्य सागरीय कृषि एक विशिष्ट प्रकार की होती है, विस्तार होता है भूमध्य सागर के समीपवर्ती क्षेत्र में, कहाँ? दक्षिण कैलिफोर्निया, मध्यवर्ती चिली, दक्षिण अफ्रीका का दक्षिणी पश्चिमी भाग, ऑस्ट्रेलिया का दक्षिण दक्षिण पश्चिमी भाग इसमें आता है। अंगूर कृषि भूमध्य सागर की प्रमुख विशेषता है। यहीं अच्छी किस्म के अंगूर से शराब एवं निम्न श्रेणी के अंगूरों को सुखाकर मुनक्का तथा किशमिश बनाई जाती है। याद रखना, शराब की का उत्पादन यहीं पर होता है सबसे ज़्यादा। गलत कैसे है कि सामूहिक कृषि सोवियत संघ, सामूहिक कृषि को सोवियत संघ में कोल्हा खोज कहा जाता है। सामूहिक कृषि को सोवियत संघ में कोल्हा खोज कहते हैं कि यह सामूहिक कृषि में उत्पादन के साधनों का स्वामित्व संपूर्ण समाज और सामूहिक श्रम पर आधारित होता है। तीसरा क्यों गलत था कि भूमध्य सागरीय कृषि के क्षेत्र खट्टे फलों की आपूर्ति करने में महत्वपूर्ण है। इसके अतिरिक्त अंजीर और जैतून का भी उत्पादन होता है यहाँ पे, तो खट्टे फलों के लिए जाना जाता है। अगला प्रश्न है कपास की खेती के संदर्भ में बताना भैया कि उच्च तापमान, हल्की वर्षा, पाला रहित मौसम, चमकीली धूप कपास की खेती के लिए आदर्श वातावरण के रूप में जाना जाता है। तो ये तो हमने बताया ही था अभी जब हमने कृषि वाला क्लास करा रहे थे, ज्योग्राफी पढ़ा रहे थे ना, तो उसमें हमने आपको बताया भी था। पहला सही है। भारत में दक्कन पठार पारंपरिक कपास की खेती वाली काली मिट्टी पाई जाती है, ये भी बात सही है। तमिलनाडु, मध्य प्रदेश कपास उत्पादक राज्यों में शामिल है, ये भी बात सही है। तो तीनों स्टेटमेंट सही है इसके, तो सही उत्तर तीनों हो जाएगा। अब तीनों सही है तो वही होगा, वही वही स्टेटमेंट ही इसकी व्याख्या। भारत में कपास खेती पारंपरिक दक्कन में काली मिट्टी वाले क्षेत्र में होती है। भारत में कपास क्षेत्र में गुजरात का मैदान, काठियावाड़, महाराष्ट्र में पश्चिमी घाट का पूर्वी पठारी प्रदेश, पश्चिमी मध्य प्रदेश, नर्मदा घाटी, दक्षिणी कर्नाटक, पश्चिमी आंध्र प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ तमिलनाडु भी इसमें शामिल है। अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित कारकों पर विचार करना है और बताना है जूट की खेती के लिए अनुकूल कौन सा है। कोष्ठ आर्द्र जलवायु है, सही बात है ना, जल निकास वाली उपजाऊ मृदा, दोनों सही हैं। कैसे हैं अब देख लेते हैं। जूट की खेती, भारत में जूट का उपयोग टाट, बोरा आदि बनाने में होता है। इसमें कोष्ठ आर्द्र जलवायु और जल निकास वाली उपजाऊ मृदा जरूरी होती है। भारत में जूट का उत्पादन कहाँ कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल, आसाम घाटी, उत्तरी बिहार, उड़ीसा का महानदी डेल्टा में होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, फसल समूहों में कौन सा रोपड़ फसलों का समूह? रोपड़ फसल आप क्या समझते होंगे? ये मत सोच लेना धान की रोपाई होती है तो वही रोपड़ फसल में आएगी, नहीं आएगी वो। तो इसमें आएगा चाय, रबड़, कॉफी, कहवा, गन्ना। चाय, रबड़, कॉफी, कहवा, गन्ना इसमें शामिल है, तो इसका सही उत्तर सी हो जाएगा। ठीक है, याद रखना इस बात को। देख लेते भाई क्या है। रोपड़ कृषि वाणिज्यिक कृषि का एक प्रकार होता है, याद रखना। इसमें चाय, केला, कहवा, काजू, रबड़, कॉफी अथवा कपास की एकल फसल उगाई जाती है, याद रखना। इसमें बृहत पैमाने पर श्रम और पूंजी की आवश्यकता होती है, तो बात सही है। रोपड़ कृषि के मुख्य मुख्य क्षेत्र के बारे में देखें तो विश्व के उष्णकटिबंधीय प्रदेश जो होते हैं वो रोपड़ कृषि के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। सोहरई और सकरात पर्व किसके द्वारा मनाया जाता है, किन जनजातियों द्वारा? सोहरई और सकरात। देखिए मुंडा उरांव नहीं है, खरवार सोरिया भी नहीं है, संथाल है कि असुर है? असुर भी नहीं है, संथाल है। तो इसका सही उत्तर क्या है? संथाल है ना, संथाली तो है। ये भी प्रश्न आया हुआ है, UPSC में पूछा गया है। सोहरई पर प्रश्न था वो, लेकिन सोहरई सकरात संथाल जाति का है, झारखंड का। सोहरई नई फसल के साथ मनाया जाता। सहरई सकरात पर्व बुराई पर अच्छाई के जीत के रूप में मनाया जाता। तो याद रखना सोहरई क्यों मनाया जाता है? सकरात, सकरात मनाया जाता है अच्छाई की बुराई, बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए मनाया जाता है। संथालों का कोई कैलेंडर नहीं होता, याद रखना। संथाल लोग सकरात के दिन को ही वर्ष का अंतिम दिन मानते हैं। तो सकरात के दिन को ही वर्ष का अंतिम दिन माना जाता है, ये किन जनजातियों के लिए है? तो आपको पता होना चाहिए, संथालों के लिए, ठीक है। उपयुक्त के अतिरिक्त राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक में पाई जाने वाली अन्य प्रमुख जनजातियां हैं, जैसे कौन सी? राजस्थान गरासिया, सांसी, मेरात, मीणा भी पाई जाती है। मध्य प्रदेश में बंजारा, गोंड, कोल जनजातियां होती हैं। गुजरात में टोडिया, कोली, पटेलिया हैं और कर्नाटक में कुर्गी, पनियान प्रमुख जनजातियां हैं। ठीक है, याद रखना कुर्गी और पनियान। अगला प्रश्न है, कौन सी जनजाति के लोग अपनी उत्पत्ति रावण से मानते हैं? कौन सी जनजाति के? तो कोरकू है क्या? टोडा, संथाल या मुंडा? संथाल वंथाल नहीं है इसमें, या टोडा होंगे या कोरकू। टोडा कहाँ पाए जाते हैं? टोडा, टा से टोडा, टा, टा से तमिलनाडु। तो हमारे हिसाब से टोडा ही सही होगा इसका उत्तर, नहीं कोरकू सही है। कोरकू देख लेते हैं, जनजाति वाला चैप्टर जो हमने पढ़ाया है आप लोगों को उसमें इसका जिक्र हुआ है। ठीक है, प्रजातियां जनजातियां हमने पढ़ाई हैं चैप्टर में। कोरकू जनजाति के लोग अपनी उत्पत्ति रावण से मानते हैं। जनजाति मध्य प्रदेश में पाई जाती है कोरकू। कोरकू लोगों का मानना है कि एक समय रावण उस स्थान पर आया और यहाँ किसी मानव को ना देखकर अत्यंत दुखी हुआ। उसने शिव से प्रार्थना की, तब शिव के प्रताप से कोरकू जनजाति की उत्पत्ति हुई है। कोरकू जनजाति पर पिछली बार 2019 वाले में या 20 वाले में mppsc में भी प्रश्न आया हुआ था। ठीक है, याद रखना।
वन बंधु वन बंधु कल्याण योजना की शुरुआत की गई केंद्रीय जनजातीय कल्याण मंत्रालय के द्वारा। तो ये भैया कब हुआ था, कब शुरुआत हुई थी इसकी? तो ये हमें भी नहीं, मार्च 2016 नहीं, अक्टूबर 2014 में हुआ था। क्या है देख लेते हैं। वन बंधु कल्याण योजना की शुरुआत अक्टूबर 2014 में, याद रखना। उद्देश्य क्या है? जनजातीय जनसंख्या बुनियादी संरचना और मानव विकास सूचकांक में सुधार करना। स्कीम के तहत उन सभी ब्लॉकों को 10 करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे जिनकी जनजातीय जनसंख्या तीस तैंतीस प्रतिशत से अधिक होगी। बंदरों को पकड़ने की कला में दक्षता के कारण चर्चा में रही मांकड़िया जनजाति। मांकड़िया जनजाति हमने आपको बताया उड़ीसा में पाई जाती है, सही है, सी। हम जब क्लास चला रहे थे तभी हमने इस, इनके बारे में बता दिया था। मांकड़िया कैसी है? PVTGS particularly vulnerable tribal groups के रूप में इसको वर्गीकृत किया जाता है। एक जनजाति के लोग बंदरों के पकड़ने बंदरों को पकड़ने में सक्षम होते हैं या अर्ध खाना बदोश होते हैं, याद रखना। 2011 की जनगणना में उनकी जनसंख्या 1050 थी। ओडिशा की पीवीटी में पीवीटीजीएस में कौन कौन और हैं याद रखना, उनको भी देख लेते हैं थोड़ा सा। उसमें है खड़िया, बिरहोर, बोडो, डोंगरिया, डोंगरिया खुंड, लोढ़ा, ये सारी जनजातियां उड़ीसा की हैं जो कि पीवीटीजीएस में शामिल हैं। ठीक है भाई, अगला प्रश्न देख लेते हैं। कौन सी जनजातियों का संबंध जम्मू कश्मीर से नहीं है? गद्दी का है क्या? अच्छा, गद्दी का तो नहीं है, है ना, सीपीवी है जहाँ तक हमको लगता है। जिसका नहीं है वो है 3 4 5। तो रियांग, नौसिया, हजोंग, ये तीन जनजातियां जम्मू कश्मीर से नहीं, लेकिन सीपीवी और गद्दी तो हैं। ठीक है, तो रियांग, नौसिया, हजोंग कहाँ की हैं ये देख लेते भाई। सिप्पी और गद्दी जनजाति जम्मू कश्मीर में है, लेकिन रियांग, नौसिया, रियांग और नौसिया त्रिपुरा की हैं। हजोंग जो है पश्चिम बंगाल में पाई जाती है, याद रखना। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न थोड़ा सा ज़्यादा ही देख लेंगे आज। हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग ने किस जनजाति से संबंधित यूट्यूब की वीडियो को हटाने का निर्देश दिया था? वो थी जारवा। जारवा कहाँ पाई जाती है? अंडमान निकोबार में भाई जारवा जनजाति थी। ठीक है, जारवा जनजाति से संबंधित जारवा विकास टैग वाले सभी वीडियो हटाने के निर्देश दिए। अंडमान निकोबार आदिम जनजाति संरक्षण कानून उन्नीस सौ छप्पन के तहत के अंडमानी, ओंगी, जोरवा, जारवा, शैम्पेन, सेंटिनलीज को आदिम जनजाति का दर्जा दिया गया है। ठीक है, तो याद रखना किसको किसको जनजाति का दर्जा दिया गया है, कौन सा कानून है? आदिम जनजाति संरक्षण कानून।
सुमेलित नहीं है यहाँ बताना हमें, जनजाति एक तरफ, एक तरफ राज्य है। तो अब इसमें देख लेते हैं क्या है कि कुरुम्बा तमिलनाडु में है क्या, मलैया करे केरल में, येरुकला आंध्र प्रदेश। तो तीनों सही है क्या? सही तो नहीं है, देख लेते हैं। बी इसका सही उत्तर, तीसरा नहीं चाहिए, बी इसका सही, बी पहला और दूसरा गलत है। कुरुम्बा नहीं है, कुरुम्बा केरल में, मलैया तमिलनाडु में है, एरुकला आपका आंध्र प्रदेश में है। लेकिन देख लेते हैं, कुरुम्बा केरल, मलैया तमिलनाडु, येरुकला आंध्र प्रदेश। ठीक है, अब देखते हैं, देखिए इस पर प्रश्न आया हुआ था यूपीपीसीएस में, अंगामी पर प्रश्न पूछा गया था। अहोम, अहोम से हम मिलाएंगे, अहोम आपका असम में है, याद रखना, बी सॉरी अहोम आपका असम। लुसाई, लुसाई कहाँ पाई जाती है भाई? अंगामी आपकी नागालैंड में है, ये भी याद रखना। अब देखिए ए का पहला है, बी का तीसरा है। अब देखिए ए का पहला और बी का तीसरा, तो सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अंगामी नागालैंड, अहोम आसाम, लुसाई आपका मिजोरम में पाई जाती है, लुसाई मिजोरम में है, और अलार पाई जाती है आपके केरल में। ठीक है, अगला प्रश्न है, सही उत्तर बताना इसमें विचार करके। नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क स्कैंडिनेवियाई देशों के नाम से जाना जाता, बात सही है। पुर्तगाल और स्पेन को सम्मिलित रूप से आइबेरिया कहा जाता है, ये भी बात सही है। तो दोनों स्टेटमेंट सही हैं, ठीक है, सही है, दोनों सही हैं। कैसे सही हैं? नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क को स्कैंडिनेवियाई देश कहा जाता है भाई। इनके अलावा स्कैंडिनेविया में नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क तो हैं, साथ में फिनलैंड, आइसलैंड और फैरो भी आता है इसमें, याद रखना। नहीं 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 नहीं, स्कैंडिनेवियाई देश में नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क हैं, लेकिन इसी नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क को जब हम फिनलैंड, आइसलैंड, फैरो द्वीप को मिलाते हैं तो वो नॉर्डिक देश बन जाते हैं। पुर्तगाल, स्पेन आइबेरिया के हैं। उल्लेखनीय है कि यूनान, रोमानिया, अल्बानिया, यूनान, रोमानिया, अल्बानिया को बाल्कन कहा जाता है। लिथुआनिया, लाटविया, एस्टोनिया को बाल्टिक कहा जाता है। तो हमें ये भी ध्यान रखना, बाल्टिक राज्य कौन है, बाल्कन राज्य कौन है भैया, स्कैंडिनेवियन राज्य कौन है, नॉर्डिक देश कौन है, तो इन सब के बारे में हमको याद रखना। आइबेरिया भी देश कौन सा है। यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? वोल्गा, डेन्यूब, नीप, सीन, नीपर। डेन्यूब होगी, वोल्गा वोल्गा कहाँ आएगी, वोल्गा ही है। लेकिन अब देख लेते हैं क्या है। वोल्गा यूरोप की सबसे लंबी नदी भैया, यह कैस्पियन सागर में गिरती है, याद रखना। लंबा यह नदी वल्दाई पहाड़ी से निकलती है, मतलब वोल्गा वल्दाई से निकल रही है, कैस्पियन सागर में गिर रही है। यह अका, कामा, ऊंझा प्रमुख सहायक नदियां। अका, कामा, ऊंझा क्या है? वोल्गा की सहायक नदी है। वोल्गा नदी की घाटी गेहूं के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध और इमारती लकड़ी के लिए प्रमुख क्षेत्र है। ठीक है, तो आज की वीडियो हमें लगता है पर्याप्त हो गई, क्योंकि करीब पैंतीस प्रश्न हो गए आज इसमें। ठीक है, आगे हम कल देखेंगे एक सौ इकसठ से, ठीक है। तो आज की वीडियो हम यहीं समाप्त करेंगे, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगले वीडियो के साथ कल मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।